हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे केंद्र व राज्यों के संबंध में वित्तीय संबंध, फाइनेंशियल रिलेशन। भारत की संघात्मक व्यवस्था के अंतर्गत केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय शक्तियों का विभाजन विभाजन का आधार भी सत्रहवीं अनुसूची में उल्लेखित विधायी शक्तियों का विभाजन है। अर्थात जिन विषयों पर कानून बनाने की शक्ति केंद्र सरकार की है, उन विषयों के संबंध में कर लगाने का अधिकार भी केंद्र सरकार को है। इस तरह जिन विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य के विधानमंडल को है तो, तो उन पर कर लगाने का अधिकार भी राज्यों को ही प्राप्त है। केंद्र द्वारा राज्यों को वित्तीय संसाधन हस्तांतरण करने की आवश्यकता क्यों है? वित्तीय शक्तियों के सामान्य विभाजन के उपरांत भी केंद्र द्वारा राज्यों को वित्तीय संसाधन उपलब्ध कराने की आवश्यकता अनुभव की गई है, जिसके मुख्य कारण निम्नलिखित हैं। फर्स्ट, संविधान में निहित वित्तीय शक्तियों के विभाजन में केंद्र की आय के स्रोत अधिक हैं। राज्य की आय के स्रोत कम होने के साथ साथ उनके व्यय के मद अधिक हैं। फर्स्ट हो गया स्टूडेंट्स, ध्यान देंगे कि राज्यों राज्यों के आय के स्रोत कम हैं और केंद्र की आय के स्रोत अधिक हैं, ये मेन रीज़न है। नेक्स्ट, देश के वित्तीय संसाधन एक होते हैं तथा उनके बेहतर प्रयोग के लिए इस तरह के संतुलन वितरण की आवश्यकता है। सर्वोच्च न्यायालय ने काफ़ी बोर्ड बनाम सीटीओ 1971 ने अपने निर्णय में यह प्रतिपादित किया किया है कि देश के संसाधनों के उपयोग की दृष्टि से केंद्र और राज्य दोनों मिलकर एक आंगिक इकाई का निर्माण करते हैं। अर्थात देश के संसाधनों के प्रयोग की दृष्टि से पूरे देश को एक समझा जाएगा। इसी निर्णय में सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी कहा कि केंद्र द्वारा लगाए जाने वाले सभी कर केंद्र की संचित निधि का अंग नहीं होते, इसका कुछ हिस्सा वित्त आयोग की सिफारिशों पर राज्यों को दिया जाना आवश्यक है। नेक्स्ट, केंद्र द्वारा राज्यों को वित्तीय संसाधनों के हस्तांतरण का उद्देश्य केवल केंद्र व राज्यों के बीच संसाधनों का संपूर्ण समतापूर्ण वितरण नहीं है, बल्कि विभिन्न राज्यों के बीच भी संतुलित और समतापूर्ण वितरण है। केंद्र राज्य वित्तीय संबंधों की संवैधानिक व्यवस्था। भारतीय संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय संबंधों के तीन पहलुओं पर प्रकाश डाला गया है। फर्स्ट, दोनों के द्वारा कर लगाने की शक्ति व उसकी सीमा।
केंद्र को करों से प्राप्त होने वाले आय का वितरण तथा केंद्र द्वारा राज्यों को दिए जाने वाले अनुदान। इन वित्तीय प्रावधानों का उल्लेख संविधान के भाग बारह बारह के अध्याय एक के अनुच्छेद दो सौ चौंसठ से तीन सौ तक किया गया है। केंद्र व राज्यों द्वारा कर लगाने की शक्ति, संघ सरकार के कर व अन्य आय के स्रोत। जिन करों का उल्लेख संघ सूची में है, उन पर कर लगाने का अधिकार संसद को प्राप्त है। इस तरह से 20 करों का उल्लेख संघ सूची में है। ये है निगम कर, लीगल टेंडर, विदेशी मुद्रा आदि पर कर लगाने वाला कर, आदि पर लगने वाला कर, सीमा शुल्क एवं निर्यात शुल्क, तंबाकू आदि पर लगने वाला उत्पाद शुल्क, कृषि भूमि को छोड़कर अन्य संपत्ति पर संपदा शुल्क, संघ सूची में शामिल किसी विषय के संबंध में लगने वाली फीस, लेकिन इन इसमें कोर्ट फीस शामिल नहीं है। फिर है विदेशी ऋण, भारत सरकार तथा राज्य सरकार द्वारा संचालित lottery, post office, saving bank, post तथा टेलीग्राफ, टेलीफोन तथा संचार के अन्य साधन, संघ की संपत्ति, संघ का लोक ऋण, रेलवे, कृषि आय को छोड़कर अन्य आय पर कर, पूंजीगत संपत्ति पर संपदा कर। इस तरह से संघ सरकार के कर व अन्य आय के ये स्रोत हैं। राज्य सरकार के कर व व आय के अन्य स्रोत। कंपटीशन कर, भूमि संपत्ति पर उत्तराधिकारी कर, राज्य में उत्पादित अल्कोहल तथा नशीली दवाओं पर उत्पाद शुल्क, कृषि भूमि पर संपदा शुल्क। राज्य सूची में शामिल विषयों के संबंध में फीस, लेकिन इसमें कोर्ट की फीस शामिल नहीं है। भू राजस्व, बिजली के उपभोग तथा विक्रय पर कर, समाचार पत्रों के अतिरिक्त अन्य वस्तुओं के क्रय विक्रय पर कर, भूमि व भवनों पर कर। केंद्र व राज्यों के उक्त जिन विषयों का उल्लेख ऊपर किया गया है, उनसे प्राप्त होने वाले राजस्व के अतिरिक्त अन्य राजस्व आय भी क्रमशः उन्हीं को प्राप्त होते हैं।